Good morning all, welcome to Learners Academy.
Good morning.
Good morning sir.
Good morning. Okay, so chapter number nine के कल हमने कुछ डाउट्स लिए थे और कुछ एक डाउट्स बच्चों को आज भी हैं, तो इसी को कंटिन्यू करते हैं आज की क्लास में। हाँ, तो किसने पूछा? लक्षिता। लक्षिता आप पूछ रहे हो बेटा?
Yes sir.
सो एक बार आप आपका डाउट रिपीट करो, सारे बच्चे सुनो ध्यान से।
सर जहाँ पे अपोजिट और एडजेसेंट का रेशियो होता है
जी ठीक है, लेट्स से ये ट्रायंगल है, मैं
वहाँ पे हम
एक मिनट मैं ट्रायंगल बनाता हूँ। अरे हम्म, ये बन गया हमारा ट्रायंगल। लेट्स से ये तो है हमारा थीटा और ये है हमारी अपोजिट साइड और ये है हमारी एडजेसेंट साइड। अब आप कह रहे हो कि जहां पे अपोजिट और एडजेसेंट का रेशियो होता है, जैसे इसमें अपोजिट एडजेसेंट का रेशियो है। हाँ आगे बोलो।
सर यहाँ पे हम टेन ही यूज क्यों कर रहे हैं, कॉट यूज क्यों नहीं कर सकते?
यहाँ पे हम टेन थीटा अगर यूज करेंगे तो टेन थीटा क्या होता है? ओ बाय ए, यानी opposite side divided by adjacent side. और अगर किसी के मन में ख्याल है कि मैं नहीं टेन थीटा नहीं यूज करूं, मैं तो कॉट थीटा यूज करूंगा, तो कॉट थीटा वाले उल्टा फॉर्मूला लिखेंगे, अब उसका रेसिप्रोकल लिखेंगे, एडजेसेंट बाय अपोजिट। अब बताओ आपका डाउट क्या है? अगर आप टेन थीटा लोगे तो अपोजिट बाय एडजेसेंट लेना है, और अगर आप कॉट थीटा लोगे तो एडजेसेंट बाय अपोजिट लेना है। आपकी मर्जी है जो लो, बताओ आपकी मर्जी है जो लो। आप टेन थीटा भी ले सकते हो, आप कॉट थीटा भी ले सकते हो। रेशियो उल्टा कर देना, अगर टेन थीटा की जगह कॉट थीटा लोगे तो फिर एडजेसेंट का अपोजिट से रेशियो लेना पड़ेगा। अब बोलो क्या डाउट है बेटा?
नो सर, अब कुछ नहीं है।
तो आप ये कर रहे थे, आप पता है क्या कर रहे थे? आप टेन थीटा को तो कॉट थीटा कर रहे थे, लेकिन आप फॉर्मूला सेम रख रहे थे। आप फॉर्मूला सेम रखोगे तो आंसर मिसमैच होगा ही ना, ये कर रहे थे आप।
Yes sir.
तो अगर आप टेन थीटा की जगह कॉट थीटा लेते हो तो आपको फॉर्मूला भी तो कॉट थीटा का ही लेना है।
Yes sir.
फिर, फिर आप फॉर्मूला ऐसे थोड़ा ना कि टेन थीटा का रखोगे, ठीक है।
Yes sir.
कहने का मतलब है sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ये हमारे पास छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं। If I have these six trigonometric ratios, जिसमें से तीन जो साइड्स होती हैं अपोजिट, एडजेसेंट एंड हाइपोटेन्यूज, ध्यान से सुन लो सारे बच्चे। तो एक बार में किसी दो का रेशियो बनता है। फॉर एग्जाम्पल अगर साइन अपोजिट और हाइपोटेन्यूज का रेशियो बने तो हम साइन ले सकते हैं या कोसेक ले सकते हैं, ठीक है। अपोजिट एडजेसेंट साइड और हाइपोटेन्यूज का रेशियो बने तो हम कॉस या सेक ले सकते हैं, और अगर सिमिलरली अपोजिट और एडजेसेंट का रेशियो बने तो हम टेन या कॉट ले सकते हैं। तो अगर हम साइन ले रहे हैं तो opposite side divided by hypotenuse है, और अगर हम कॉसेक ले रहे हैं तो उल्टा है, hypotenuse divided by opposite side. Similarly cos ले रहे हैं तो एडजेसेंट बाय हाइपोटेन्यूज, सेक ले रहे हैं तो हाइपोटेन्यूज बाय एडजेसेंट।
टेन ले रहे हैं तो अपोजिट बाय एडजेसेंट और कॉट ले रहे हैं तो एडजेसेंट बाय अपोजिट। तो हम जनरली ऊपर के तीन रेशियोज लेते हैं जनरली, बट हम चाहें तो नीचे के तीन भी ले सकते हैं। बट अगर हम नीचे के तीन लेते हैं तो फॉर्मूला भी फिर नीचे के तीन का ही चलेगा। ऐसे नहीं करेंगे कि फॉर्मूला तो हमने ऊपर के तीन का चला दिया और रेशियो का नाम हमने नीचे में से लिख दिया, तो वो नहीं चल सकता। तो होपफुली क्लियर है सारी बातें।
Yes sir.
Okay, any other doubt? जो ये तो एक बेसिक सा डाउट था, और कोई डाउट पूछो। ऐसे भी अगर कोई मन में ख्याल आ रहा है, कोई ऐसी कोई बात है जो चुभ रही है कि यार ये चीज़ तो समझ ही नहीं आई, तो पूछ सकते हो। ऐसे मत सोचो कि ये तो छोटा मोटा डाउट है बस, और लोग क्या सोचेंगे कि इसको इतना भी नहीं आता। तो ये सब शर्म भूल कर अपने अपने डाउट्स पूछना स्टार्ट करो। बोलो, और अगर कोई क्वेश्चन है तो क्वेश्चन भी पूछ सकते हो। और इस चैप्टर में आपने एक ट्रेंड तोड़ दिया हमारा। शौर्य बताओ कौन सा ट्रेंड तोड़ दिया? बोलो। पिछले कुछ चैप्टर से एक ट्रेंड बना रखा था हमने, इस चैप्टर में आपने ब्रेक कर दिया वो। मतलब आपने का मतलब आप बच्चों ने, सारी क्लास ने मिलके। बताओ क्या ट्रेंड था?
डाउट ग्रुप पे भेजना।
वो क्वेश्चन पोस्ट करने वाला।
Yes, where are the questions, where are the bloody questions? कोई क्वेश्चन नहीं है किसी के पास, किसी और बुक से कहीं से कुछ, कहीं से कोई क्वेश्चन नहीं है किसी के पास। हम्म,
बुक ही एक ही।
हाँ जी। कोई भी बच्चा घर पे पढ़ाई नहीं कर रहा, कोई भी बच्चा घर पे पढ़ाई नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये है, सिंपल सा लॉजिक है, सब मजे मार रहे हैं क्योंकि कोई क्वेश्चंस नहीं है किसी के पास डिस्कस करने के लिए, यानी कि कोई पढ़ाई नहीं कर रहा।
सर बुक ही एक ही मेरे पास तो।
हजारों की गिनती में क्वेश्चंस हैं, हजारों की गिनती में, जो आप पूछ सकते हो एक एक चैप्टर से, एक एक चैप्टर से हजारों की गिनती में क्वेश्चंस हैं जो आप पूछ सकते हो, बट किसी के पास कुछ नहीं है पूछने के लिए। That means घर पे कोई भी बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा। बोलो यही बात है? बोलिए, बोलो। कितने मंथ्स बचते हैं अभी बताओ, कितने महीने बाकी हैं?
Six month.
Six months मत बोलो कि सिक्स मंथ्स बाकी, सिक्स मंथ्स हैं क्या? पहले तो काउंट करो, एग्जैक्टली सिक्स मंथ्स हैं क्या? यस, चलो फिर ठीक है, सिक्स मंथ्स हैं। बट ऐसे मत सोचो सिक्स मंथ्स हैं, ऐसे सोचो कि सिक्स ही मंथ्स हैं बस, ओनली छह महीने हैं, ओनली अपना फ्यूचर डिसाइड करने के लिए कि फ्यूचर में आप क्या करोगे क्या नहीं करोगे, उसको डिसाइड करने के लिए यही छह महीने हैं।
समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? बात की गंभीरता को समझिए। अगले चालीस साल आप क्या करेंगे अपनी जिंदगी में, वो ये छह महीने डिसाइड करेंगे। इस छह महीनों में जो आप करोगे वो डिसाइड करेगा कि अगले चालीस साल आप लाइफ में क्या करोगे। तो can't you understand the seriousness of this six months? हम्म और अगले चालीस साल मतलब पूरी जिंदगी हो गई, क्योंकि आजकल की इंसानी जिंदगी तो साठ सत्तर साल की है वैसे भी, उससे ज्यादा कोई जीता भी नहीं है, उतना जी ले वही बड़ी बात है। तो पूरी जिंदगी आप क्या करोगे इन शॉर्ट वो डिसाइड करेंगे कि इन छह महीने में आप क्या कर सकते हो, अपने अंदर से कितना निकाल सकते हो, कितना एफर्ट लगा सकते हो। बताइए क्या डिसाइड किया है, बताइए। कोई क्वेश्चन नहीं है तो let's wind up our class और देखते हैं कल अगर मौसम साफ होता है तो आपको बुलाते हैं, कल टेस्ट होगा दोनों चैप्टर्स का एक साथ। और अगर बारिश ऐसे ही रहती है, मौसम नहीं खुलता है, तो फिर हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। मजबूरी में क्या करें, जब तक बारिश नहीं खत्म होती है तब तक आप ऑफलाइन नहीं आ सकते, सिंपल सा लॉजिक है। अब let's see ये कि पाँच दिन तक चलती है, दो दिन तक चलती है, तीन दिन तक चलती है, सात दिन तक चलती है, मौसम खुलने का वेट करना ही पड़ेगा। There is no other option, क्योंकि ऐसी बारिश जैसी कल हुई थी, इसी बारिश में हम रिस्क नहीं ले सकते ऑफलाइन बुलाकर आपको पढ़ाने का, क्योंकि आप लोग पता नहीं कहाँ कहाँ से आते हो, ऐसी तूफानी बारिश में कुछ भी हो सकता है। समझ रहे हो? बोलो, समझ आ रहा है? बताएं। हम्म, कैसे बोलती बंद हो गई सबकी? Okay, let me start by asking one by one.
Yes sir.
Shaurya, do you have any doubt?
Sir अभी तो नहीं है, कल जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए उसमें तो नहीं आया।
Okay, Garima, do you have any doubt from chapter number nine?
Sir एक बात पूछनी थी।
हाँ पूछो।
सर जो कल मैंने जो दो क्वेश्चन हमने जो किए थे
हाँ,
वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में भी आते हैं, मतलब एग्जाम्स में भी ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं?
क्लाउड वाला क्वेश्चन, क्लाउड वाला question is hundred percent from the examination point of view. और दूसरा कौन सा था मुझे याद नहीं आ रहा, थोड़ा याद दिलाओ।
वो एरोप्लेन वाला था जो जस्ट ऊपर उड़ रहा था।
हाँ, दोनों दोनों questions are hundred percent from the examination point of view, बिल्कुल।
तो सर न्यूमेरिकल्स के साथ देंगे कि ऐसे ही जैसे दिए थे?
देखो क्लाउड वाला question will be considered as the big marker, like four marker या थ्री मार्कर, और जो एरोप्लेन वाला है वो तो आपके इसमें आ सकता है केस स्टडीज में। क्लाउड वाला question will not be considered in case study.
और sir question number Fifteen में भी थोड़ा सा था।
Question number
फिफ्टीन वाला।
सिक्सटीन वाला is not from examination point of view because उसमें कॉम्प्लीमेंट्री एंगल रिलेशनशिप है तो वो आपके चैप्टर फिफ्टींथ वाला कौन सा था?
नो सर फिफ्टीन फिफ्टीन
कार वाला स्ट्रेट हाईवे वाला? Okay let me come to the exercise exercise पे आ जाते हैं, वहीं पे डिस्कस करते हैं।
हाँ वही वही।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यही वाला स्ट्रेट हाईवे वाला? हाँ
हाँ सर ये वाला समझ नहीं आया।
ये वाला समझ नहीं आया ओके तो वन सच डाउट की ये वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आया, एक बार और से पूछते हैं। और कोई doubt any other doubt no okay ये अभी कवर करते हैं हम, रुक जाओ। बाकी से बात करने दो मुझे। गरिमा बताओ any doubt from this chapter
No sir.
very good marks अच्छे आने चाहिए, याद रखना। Kanika do you have any doubt
No sir.
और Lakshita do you have any doubt
No sir.
Mohit Poswal any doubts
No sir.
Mohit Verma any doubts
No sir.
Nilesh any doubt
Sir एक बार एग्जांपल नंबर सिक्स बता दो।
example number six अच्छा। Riya Sharma any doubt
No sir.
no sir okay Shaurya से पूछ ही लिया। तो एक तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और एक एग्जाम्पल नंबर सिक्स तो पहले क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखो सारे बच्चे फिर से। तो इसका फिगर क्या था कि एक टावर है, सुन लेना शौर्य अच्छे से, और एक गाड़ी है जो अप्रोच कर रही है foot of the tower foot of the tower की तरफ़ ये आ रही है धीरे धीरे करके। तो लेट से वो स्टार्टिंग में इस पोजीशन पे थी टावर को हमने ए बी मान लिया था, और लेट से वो स्टार्टिंग में इस पोजीशन पे थी और थोड़ी देर के बाद वो लेट से इस पोजीशन पे आ गई डी पॉइंट पे आ गई। तो सवाल ये था कि यहाँ से यहाँ आते टाइम उसको छह सेकंड लगते हैं। यहाँ से यहाँ आते टाइम उसको कितने सेकंड लगते हैं? छह सेकंड। तो यहाँ से यहाँ आते टाइम उसको कितने सेकंड लगेंगे? क्वेश्चन मार्क कितना टाइम उसको डी से बी आने में लगेगा? यही सवाल था। बोलो, शौर्य, यही था क्या सवाल? आप प्रेजेंट तो थे ना जिस दिन ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ था उस दिन प्रेजेंट तो थे ना आप?
यस सर
ठीक है तो सवाल यही था, समझ आ गया? और इसमें एंगल ऑफ़ डिप्रेशन जो था थर्टी डिग्री से सिक्सटी डिग्री हो गया।
यस सर
थर्टी डिग्री तो पहले वाले पॉइंट पे था और बाद में जब वो थोड़ी देर के बाद छह सेकंड के बाद मूव कर गई गाड़ी तो वो सिक्सटी डिग्री हो गया। बोलो, यहाँ तक कोई डाउट? ओके, यहाँ तक कोई डाउट?
सवाल समझने में कोई डाउट नहीं है ना कि सी से डी आते टाइम छह सेकंड और तो बताओ डी से बी आते टाइम।
No sir.
तो देखो क्वेश्चन है और स्पीड उसकी यूनिफॉर्म है, जो स्पीड यहाँ है वही स्पीड यहाँ है। तो सवाल ये था कि टाइम कितना लगेगा। तो अब ऑब्वियस बात है Trigonometry टाइम को थोड़ा ना सॉल्व करके देती है, Trigonometry तो लेंथ को सॉल्व करके देती है या हाइट को सॉल्व करके देती है, टाइम को Trigonometry सॉल्व करके नहीं देती। That means Trigonometry की मदद से तो मैं डिस्टेंस निकाल सकता हूँ, distance C D, distance D B, इनका रिलेशन, हाइट ए बी का सी डी से रिलेशन, ये निकाल सकता हूँ। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, एक बार के लिए ये टाइम वाला जो लॉजिक है ना, ये टाइम वाले जो गिवन पॉइंट्स है ना, इसको तो बिल्कुल नजरअंदाज करके साइड में पटक दो, लिख दो, पर इसको एक बार भूल जाओ। टाइम वाले लॉजिक से हम बाद में बात करेंगे, अभी अपन इसको एज Trigonometry के क्वेश्चन से अप्रोच करते हैं। तो देखो पूछा यह है कि इस समय से इस समय में कितना डिफरेंस है या कितना समय लगेगा। तो इस समय से ये वाला समय तभी निकल सकता है क्योंकि स्पीड तो कांस्टेंट है, स्पीड को तो भूल जाओ, वो तो कांस्टेंट है। टाइम डिफरेंस है क्योंकि इधर छह सेकंड इधर तो वो तभी निकल सकता है जब इस डिस्टेंस से, सी डी डिस्टेंस से डीबी डिस्टेंस का रिलेशन पता चले। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको कह दूँ शौर्य कि सी डी डिस्टेंस 100 किलोमीटर है और डीबी डिस्टेंस 50 किलोमीटर है। सी डी डिस्टेंस 100 किलोमीटर है, मार्क कर देता हूँ, फिर डिलीट कर देंगे क्योंकि एग्जाम्पल सोच रहे हैं अपन। जैसे मान लो मैंने कह दिया सी डी डिस्टेंस तो 100 किलोमीटर है और डीबी डिस्टेंस 50 किलोमीटर, कहीं से भी मुझे पता चल गया, चलो ये है। तो अब आप बताओ 100 किलोमीटर तय करने में अगर 6 सेकंड लगे तो 50 किलोमीटर तय करने में कितना समय लगेगा उसको, बताइए खुद।
तीन सेकंड।
तीन सेकंड, क्योंकि क्या हुआ, आपने डिस्टेंस का रेशियो पकड़ लिया, तो डिस्टेंस आधा हो रहा है तो टाइम भी आधा होगा, क्योंकि स्पीड तो कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है गाड़ी, लिखा हुआ है यहाँ पे। जब स्पीड वो ब्रेक नहीं कर रहा है, कम ज्यादा नहीं कर रहा है, तो टाइम और टाइम और डिस्टेंस बिल्कुल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे। ये आधा तो वो भी आधा, और अगर मान लो ये डबल कर दूँ, ये 200 किलोमीटर कर दूँ, तो ये भी 6 सेकंड का क्या हो जाएगा, डबल, यानी कि 12 सेकंड हो जाएगा। यानी जिस रेशियो में डिस्टेंस चलेगा उसी रेशियो में टाइम चलेगा। बोलो समझ आ गया?
Yes sir.
ठीक है, तो अब मेरा पहला काम है इन दोनों डिस्टेंस के बीच का रिलेशन निकालना कि ये इसका आधा है कि दुगना है कि किस रेशियो में ये डिवाइड होता है। उसके लिए मैंने दोनों ट्रायंगल्स पकड़ लिए, ट्रायंगल एबीडी। तो शॉर्ट में चल रहा हूँ अभी मैं, ट्रायंगल एबीडी के हिसाब से मुझे बताओ, इन ट्रायंगल एबीडी के हिसाब से मुझे बताओ टेन डी क्या होगा, अपोजिट डिवाइडेड बाय एडजेसेंट करते हैं ना, तो अपोजिट क्या है बताओ, ए बी, और एडजेसेंट क्या है, डीबी।
Yes sir.
ठीक है, Similarly simultaneously इधर भी चलते जाओ, इधर है हमारे पास ट्रायंगल बड़ा वाला क्या है, एबीसी,
B D.
बड़े वाले ट्रायंगल एबीसी में क्या लगाऊँगा मैं? टेन सी डी की जगह क्या लगा दूँगा? टेन सी तो टेन सी में भी वही अपोजिट डिवाइडेड बाय एडजेसेंट तो अपोजिट है A B divided by adjacent क्या है इसमें? सी बी एडजेसेंट क्या है इसमें? सी बी ओके फाइन चलो एंगल डी की वैल्यू रखो यहाँ पे एंगल डी है सिक्सटी डिग्री तो ये हो जाएगा टेन सिक्सटी डिग्री ठीक है? Equal to A B by D B एक एक चीज सॉल्व करो। तो टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू भी रख दो root three equal to root three by one equal to A B by D B इससे ज्यादा ये रेशियो सॉल्व होगा नहीं, इधर आओ। टेन सी कितना है मेरा? Thirty degree equal to A B by C B और टेन थर्टी डिग्री कितना है? One by root three equal to A B by C B ठीक है बेटा, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है? बोलो।
No sir.
Okay शौर्य आप बताओ डाउट आपने पूछा है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है? बोलो शौर्य।
यस सर
हम्म। कोई डाउट है तो बताओ, आगे चलें।
यस सर चलिए।
चलो अब मुझे ये बताओ आपको कौन सी कौन सी डिस्टेंस के बीच का रिलेशन चाहिए? इस ट्रायंगल के हिसाब से आपको रिलेशन कौन सी कौन सी डिस्टेंस के बीच का चाहिए?
सी डी और D B
और अभी जो मेरे पास दो रेशियोज हैं उसमें चलो ए बी ए बी तो कॉमन है, ये तो हम हटा ही देंगे, लेकिन जो डिनोमिनेटर में है वो क्या है? डीबी और सीबी। क्या है? डीबी और सीबी। तो डीबी तो चाहिए, आपने अभी मैंने जो कहा मुझे डीबी का और सीडी का चाहिए, तो डीबी तो चाहिए, that means ये तो टिक मार्क हो गया। लेकिन सीबी का सर मुझे नहीं चाहिए, सीबी की जगह मुझे किसका चाहिए? सीडी का चाहिए। That means इस सीबी को बदलना पड़ेगा। बोलो
यस सर
तो बदल दो। कैसे बदलेंगे आपको पता है, फिगर के हिसाब से you can clearly see कि सीबी को क्या लिखा जा सकता है, C D plus D B लिखा जा सकता है।
यस सर
तो अब इस रेशियो को और इस रेशियो को दोनों को ध्यान से देखो, दोनों में से अगर मैं ए बी की वैल्यू निकाल दूँ, इसमें से भी और इसमें से भी, तो और इक्वेट कर दूँ, तो इक्वेट करने के बाद जो रेशियो मिलेगा वो सी डी और डी बी का रेशियो होगा जो आपको एक्चुअली चाहिए। तो इसमें से ए बी की वैल्यू बताओ, ए बी वन जा ए बी क्रॉस मल्टीप्लाई किया, root three times D B, equation one हो गई जिसमें ए बी की वैल्यू क्या आ रही है, root three times D B. बोलो बोलो, कोई doubt?
Yes sir. No sir.
Okay, अब अब इसमें से ए बी की वैल्यू बताओ, तो A B into root three equal to C D plus D B into one करेंगे तो C D plus D B आएगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे सेम थिंग, और रूट थ्री अगर इधर से हटा दूं तो इधर आ जाएगा। तो ए बी की वैल्यू यहाँ से आ गई, ये हटा ही देता हूं मैं, ए बी की वैल्यू यहाँ से आ गई C D plus D B divided by root three. This is my equation two. अब इक्वेशन वन एंड टू से ए बी की और ए बी की दो वैल्यूज है मेरे पास, तो दोनों को अगर मैं इक्वेट कर दूं, यहाँ पर भी ए बी की वैल्यू है, यहाँ पर भी ए बी की वैल्यू है, तो आर एच एस को आर एच एस से इक्वेट कर दूं अगर मैं, तो you can see dB और सी डी का जो आपको एक्चुअली डिस्टेंस का रेशियो चाहिए था वो यहाँ से मिल जाएगा। मिलेगा ना बताओ?
Yes sir मिल जाएगा।
चलो अब यहाँ से रेशियो बताओ, ये आर एच एस पार्ट क्या है, रूट थ्री टाइम्स डीबी, और इधर आर एच एस पार्ट क्या है, C D plus DB divided by root three.
D B upon root three.
Cross multiply करो तो root three into root three three हो जाएगा, three DB, Three DB equal to C D plus DB, और डीबी प्लस डीबी, एक सिंगल डीबी को उधर थ्री डीबी से माइनस कराएंगे तो तीन डिब्बी में से एक डिब्बी गई तो कितने डिब्बी बचे, two dB
Three D B. Yes sir.
Equal to single C D. ठीक है, बोलो।
Yes sir.
तो इसको यहां से आप वैसे भी रेशियो निकाल सकते हो। देखो आपके पास फाइनली क्या बचा, ऊपर लिख देता हूं मैं, two DB divided by single C D. इस डीबी को इसके नीचे ले आओ, अ, इस डीबी को इसके नीचे ले आओ, तो C D by DB equal to क्या बचा, टू बाय वन। क्या बचा, टू बाय वन। तो मुझे बताओ सी डी और डीबी का रेशियो क्या आ गया, two is to One.
Two is to one.
That means C D वाली डिस्टेंस जो है डीबी वाली डिस्टेंस से दो गुनी है, दुगुनी है, है या नहीं है?
Yes sir.
अब अगर ये इससे दुगनी है तो छह से, अगर यानी कि ये इसके आधी है, ये इसके आधी है तो छह सेकंड इधर लगे तो इधर आंसर क्या आ जाएगा, तीन सेकंड लगेंगे। बट इतना करने के बाद भी हम इस लॉजिक से तो नहीं चल सकते कि ये, मतलब चल तो सकते हैं लेकिन हम लिख नहीं सकते कि ये इसकी दुगनी है और ये इसकी आधी है तो इधर छह सेकंड लगे तो उधर तीन। कुछ सॉल्यूशन करने के हिसाब, प्रेजेंटेशन के हिसाब से तो सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा। तो इतना करने के बाद अब आप स्पीड डिस्टेंस टाइम के फॉर्मूला में चले जाओ, वहां पे स्पीड को रख दो कांस्टेंट, डिस्टेंस ये इसकी दुगनी है तो टाइम के केस में भी ये इसका हाफ हो जाएगा। कैसे करेंगे देखो, ये तो है हमारा डिस्टेंस सी डी और ये है हमारा डिस्टेंस डीबी। ठीक है, इधर आ जाओ, स्पीड, इधर हमारे पास डिस्टेंस क्या है बताओ, सी डी, या केस वन केस टू ले लो, डिस्टेंस क्या है सी डी, और टाइम क्या है गिवन है छह सेकेंड, डन। इधर क्या है डिस्टेंस डीबी, डिस्टेंस क्या है? डीबी। अच्छा आप एक काम और कर सकते हो, देखो चाहो तो, अगर थोड़ा और सिंप्लीफाई करना चाहो तो C D is to D B अगर टू इज टू वन आ रहा है तो आप सी डी डिस्टेंस को टू के और डीबी डिस्टेंस को सिंगल के मान लो, वो और ज्यादा आसान हो जाएगा। अभी ठीक है, सी डी डिस्टेंस को क्या मान लो? टू के, और डीबी डिस्टेंस को क्या मान लो? सिंगल के।
K.
ये ये अजम्पशन मान लो, और ज्यादा आसान हो जाएगा। आ जाओ, तो सी डी डिस्टेंस को तो मान लिया मैंने टू के, तो यहाँ पे डिस्टेंस हो गई मेरी टू के, और डीबी डिस्टेंस को मान लिया मैंने सिंगल के, तो यहाँ पे डिस्टेंस हो गई सिंगल के। ओके, अब यहाँ पे पहले डिस्टेंस टाइम की मदद से स्पीड निकाल लो जो कि कांस्टेंट आएगी, जिसको हम उधर भी यूज कर लेंगे क्योंकि कांस्टेंट है। तो डिस्टेंस बाय टाइम होता है, तो टू के बाय सिक्स होगा, बोलो टू के बाय Six होगा तो कट के क्या हो जाएगा?
Yes sir.
के बाय थ्री, ये टू से सिक्स जो है थ्री टाइम्स कट जाएगा, के by three metre पर सेकेंड। इसको आप यहाँ पे इस्तेमाल कर दोगे, यहाँ पे, क्योंकि स्पीड दोनों की सेम है, speed equal to K by three metre per second वहीं पे यूज कर लिया मैंने। अब यहाँ पे डिस्टेंस और स्पीड आ गया, तो यहाँ पे टाइम चाहिए था, वो टाइम कैसे आएगा? डिस्टेंस बाय स्पीड, तो डिस्टेंस है के, Speed है के बाय थ्री, तो के से के कैंसिल आउट हुआ और थ्री ऊपर गया, three seconds is the answer.
Yes sir.
बोलो अब समझ आया?
Okay sir.
समझ आया?
Yes sir.
दोनों की डिस्टेंस का रेशियो निकल जाए ना एक बार, तो स्पीड तो कांस्टेंट है, तो दोनों के टाइम का रिलेशन भी पता चल सकता है, क्योंकि स्पीड तो कांस्टेंट है दोनों की।
Okay sir.
तो एनी अदर स्टूडेंट जिसको इस क्वेश्चन में किसी कोई डाउट हो तो पूछो, नहीं तो फिर मैं एक किसने पूछा था एग्जाम्पल, कोई पूछ रहा था एग्जाम्पल फाइव या सिक्स, उस पर चलते हैं।
Yes sir.
चलो, तो एग्जाम्पल कौन सा था, फाइव या सिक्स? कौन पूछ रहा था?
Sir six.
कौन पूछ रहा था? नाम बताओ।
मैं सर मैं ही नीलेश शर्मा।
मैं, मैं कोई ना, अच्छा नीलेश शर्मा, ओके ये वाला है फाइव वाला, यही वाला है क्या?
सर सिक्स वाला।
अच्छा सिक्स वाला, सिक्स वाला कौन सा, ये वाला?
Yes sir.
Okay, let's read the question first. The angles of depression of the top and the bottom of an 8 meter tall building from the top of a multi-storied building are 30 degree and 45 degree. यानी दो बिल्डिंग से बेसिकली एक तो है मल्टी स्टोरी बिल्डिंग, तो ये पीसी तो हो गया मल्टी स्टोरी बिल्डिंग, और एक है कोई सादा building. Multi storey building obviously सादा बिल्डिंग से लंबी होगी। मल्टी स्टोरी का मतलब होता है एक मंजिल से ज्यादा, दो मंजिला, तीन मंजिला, चार मंजिला। और जब बिल्डिंग की बात कर रहे हैं तो बिल्डिंग केवल एक मंजिला है। तो ये तो है सादा बिल्डिंग, ये छोटी होगी इससे, और ये मल्टी स्टोरी बिल्डिंग यानी कि बहुमंजिला बिल्डिंग जिसको हम कहते हैं, तो ये इससे बड़ी होगी। तो ये तो है साधारण बिल्डिंग और ये है मल्टी स्टोरी बिल्डिंग। इस मल्टी स्टोरी बिल्डिंग के टॉप से एंगल्स ऑफ डिप्रेशन बनाए जा रहे हैं। कहाँ कहाँ बनाए जा रहे हैं? साधारण बिल्डिंग के टॉप पे और बॉटम पे। तो साधारण बिल्डिंग का टॉप है बी, साधारण बिल्डिंग का बॉटम है ए, और मल्टी स्टोरी बिल्डिंग का टॉप है पी। तो पी से दो एंगल ऑफ डिप्रेशन बनाए जा रहे हैं, एक तो टॉप पर और एक बॉटम पर, ठीक है। और एंगल ऑफ डिप्रेशन कितने बने? थर्टी डिग्री फोर्टी फाइव, यानी टॉप पर तो बना थर्टी डिग्री और बॉटम पर बना फोर्टी फाइव डिग्री। तो you can see top पर जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बना वो थर्टी डिग्री। अच्छा, एंगल ऑफ डिप्रेशन कैसे बनाते हैं हम? अगर टॉप पे खड़ा हूं तो एक इमेजिनरी लाइन ऑफ साइट बनानी पड़ेगी पैरेलल टू द ग्राउंड, और उसके और एक्चुअल लाइन ऑफ साइट के बीच का एंगल ही होगा एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है। तो ये तो है कितना थर्टी डिग्री, और उसके बाद फिर ये वाला एंगल कितना है, ये वही नॉर्मल लाइन ऑफ साइट और ये वही एक्चुअल लाइन ऑफ साइट, ये एंगल है मेरा कितना फोर्टी फाइव डिग्री, ये एंगल फोर्टी फाइव डिग्री हो गया जो बड़ा एंगल है, ठीक है। तो फिगर तो समझ में आ गया सभी को? बोलो, सभी को फिगर समझ में आ गया, क्वेश्चन समझ में आ गया?
यस।
ओके, अब आपको चाहिए दोनों बिल्डिंग्स के बीच की दूरी, find the distance between the two buildings. तो या तो डिस्टेंस एसी निकाल लो, वो भी दोनों बिल्डिंग्स के बीच की दूरी है, या डिस्टेंस बीडी निकाल लो, वो भी उनके बीच की दूरी मानी जाएगी। तो बीडी एसी जो भी आपसे निकले। चलो तो आ जाओ सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। और कुछ गिवन है, और ये आठ मीटर टॉल बिल्डिंग, एक चीज और गिवन है कि ये ए बी जो साधारण बिल्डिंग है ना, ये आठ मीटर की है, तो ये आठ मीटर की है तो ये डीसी भी आठ मीटर की हो जाएगी। ये ये मत भूलना कि आठ मीटर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, एलिवेशन को डिप्रेशन में डिप्रेशन को एलिवेशन में चेंज करते हैं। तो ये थर्टी डिग्री है, तो इस फिगर में कौन सा एंगल और थर्टी डिग्री होगा बताओ, एंगल का नाम बोल के बताओ। बोलो नीलेश, ये थर्टी डिग्री है तो डिप्रेशन को एलिवेशन में चेंज करके बताओ कौन सा एंगल थर्टी डिग्री होगा, नाम बोल के बताओ।
Sir angle P A C.
हाँ, Angle P A C, ये वाला एंगल होगा थर्टी डिग्री। सही बोला क्या नीलेश ने? बताओ
No sir.
कौन सा एंगल होगा लक्षिता बताओ।
डीबीपी।
क्या टी बी पी, या फिर हम इसको पी बी डी भी बोल सकते हैं।
P.
नीलेश आपको एंगल आइडेंटिफाई नहीं हो पाता क्या अभी तक भी? पूरा चैप्टर खत्म हो गया। थर्टी डिग्री वाला एंगल बोलो नीलेश, एंगल ऑफ डिप्रेशन जो ये थर्टी डिग्री मार्क किया हुआ है, इस एंगल का नाम बोल के बताओ, ऊपर वाला।
जल्दी जल्दी बोल के बताओ।
B P Q
D P Q, ये थर्टी डिग्री वाला एंगल का नाम डी पी क्यू होगा। एट्थ क्लास में बिठाऊं फिर आपको मैं, एंगल भी पढ़ना नहीं आता तो आपको। ये डी पी क्यू एंगल तो नाइन्टी डिग्री का है, किसी से भी पूछ लो। अच्छे से पढ़ पढ़ के बताओ भाई। बाकी बच्चे बोलना क्या कौन सा है थर्टी डिग्री का angle?
B P Q.
B P Q, तो बी पी क्यू ये थर्टी डिग्री है। तो
सर मैंने भी तो वही बोला था।
आपने डी पी क्यू बोला था,
सर बी पी क्यू ही बोला था।
बी पी क्यू बोला था नीलेश ने, हमको तो भाई डी पी क्यू सुनाई दिया था।
यस
बी पी क्यू है थर्टी डिग्री। चलो अब देखो, अब इससे जब आप एलिवे डिप्रेशन से जब आप एलिवेशन बनाएँगे तो इस इस आकृति से कौन सा जेड कवर हो रहा है वो देखो ना। ये आपने यहाँ पे आके स्टॉप किया तो जेड ये बनेगा ना, तो ये जेड बनेगा तो ये थर्टी डिग्री यहाँ आएगा ना। आप नीचे कहाँ पहुँचा रहे हो उसको? बोलो समझ आया नीलेश, समझ आया क्या?
Yes sir.
चलो अब 45 डिग्री वाला एंगल बोल के बताओ डिप्रेशन में कौन सा है?
Yes sir.
डिप्रेशन में आप क्लियर बोलना बिल्कुल है ना। 45 डिग्री वाला एंगल कौन सा है ऊपर में, पढ़ के बताओ, जल्दी पढ़ के बताओ।
Sir P D B. Sir P D B.
अब P D B, अब पी डी बी बोल रहे हो ना, फिर बोलोगे मैंने तो ये नहीं बोला था।
हाँ sir.
P D B बताओ बच्चों, पी डी बी एंगल कितने डिग्री का दिखाई दे रहा है सबको?
Sir P A C P A C sir P A C.
Nilesh आप समझ ही नहीं रहे हो मैं क्या पूछ रहा हूँ आपसे, पता नहीं कौन से होश में बैठे हो। मैं आपसे पूछ रहा हूँ ये 45 डिग्री का जो एंगल है ये पढ़ के बताओ, angle of depression.
Sir forty five. Sir P A C.
अरे ये 45 डिग्री का एंगल दिख रहा है बेटा ऊपर, इसको पढ़ के बताओ, पढ़ के बताओ उसको।
हाँ। हाँ सर दिख रहा है। A A P Q.
A P Q, तो एक इतना सरल सा क्वेश्चन समझने में इतना टाइम लगता है आपको?
नहीं सर मैंने सोचा कि ये फोर्टी फाइव वाला कहाँ पे बन रहा है। नीचे की साइड।
ए पी क्यू ये एंगल बना जो मैंने ग्रीन से शेड किया है, या क्यू पी ए बोल दें। अब आप इसको देखो कि इससे कौन सा जेड कवर हो सकता है। तो इससे कौन सा जेड कवर होगा? आपने यहाँ पे आके स्टॉप किया तो अगर मैं ए सी भी इससे कवर कर दूँ तो अब ये जेड बन रहा है ग्रीन कलर का चेक करो। तो जेड बन रहा है तो ये 45 डिग्री कहाँ आएगा? यहाँ आएगा। तो इस तरीके से हम डिप्रेशन से एलिवेशन वाले एंगल बनाते हैं। तो ये तो केवल अभी तक आपने डिप्रेशन से एलिवेशन वाले एंगल्स कन्वर्ट किए। अब आप ऊपर वाले एंगल को भूल जाओ। भूल जाओ कि ऊपर थर्टी और फोर्टी फाइव लिखा है। अब आप नीचे वाले एंगल से ट्राइंगल्स पकड़ो। तो थर्टी डिग्री का एंगल कौन से ट्रायंगल में दिख रहा है और फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल कौन से ट्रायंगल? पहले तो बताओ। देखो ये एट मीटर है ना? तो ये अगर एट मीटर है तो एक काम करते हैं, इस पी डी को हाल फ़िलहाल एक्स मान लेते हैं, एक्स मीटर। ठीक है? अब मुझे बताओ थर्टी डिग्री का एंगल कौन से ट्रायंगल में बन रहा है, जल्दी बोलो।
PBD
Triangle PBD.
PBD या पीडीबी, ट्रायंगल पीडीबी। अब पूरी चीज़ नहीं लिख रहा हूँ कि मैं एडजेसेंट क्या है, अपोजिट क्या है, थोड़ा शॉर्ट में चल रहा हूँ। तो पीडीबी में मैं अगर टेन थर्टी यानी टेन बी लगाऊँ तो बी के सामने वाली साइड अपोजिट बाय एडजेसेंट लगाएँगे तो बी के सामने वाली साइड कौन सी है बताओ?
PD
PD divided by adjacent कौन सी है बोलो?
BD
B D yes और पीडी की वैल्यू मैंने एक्स मानी है और डिवाइडेड बाय बी डी और टेन बी कितना है बोलो? बी यानी थर्टी डिग्री तो tan thirty degree equal to x by B D और ये हो जाएगा one by root three equal to x by B D इससे ज़्यादा सॉल्व नहीं कर सकते हम इसको, क्योंकि एक्स और बी डी दो चीज़ें मिसिंग है।
one by root three
अगर एक चीज़ मिसिंग होता तो सॉल्व हो जाता बट ये दो चीज़ें मिसिंग है तो उसको एज it is छोड़ दो। अब बताओ दूसरा ट्रायंगल कौन सा है? ट्रायंगल पीडीबी के बाद दूसरा ट्रायंगल कौन सा है बोलो?
AC.
P D B के बाद दूसरा ट्रायंगल हो जाएगा पीसीए अभी तक तो नहीं हाँ नहीं है यार। ट्रायंगल पी देखना ऑनलाइन स्टूडेंट्स देखना, राधिका आई है क्या? Okay triangle P C A triangle P C A में आप एंगल ए पे लगाओगे टेन ए बोलो एंगल ए के सामने वाली साइड कौन सी है? पढ़ के बताओ।
PC
P C और एडजेसेंट साइड कौन सी है?
AC
ए सी तो बताओ पी सी पी सी की वैल्यू क्या हो जाएगी? P D plus D C तो ऐड कर दूँगा तो कितनी हो जाएगी? X plus eight divided by A C और एंगल ए कितना है? 45 डिग्रीज तो टेन फोर्टी फाइव डिग्रीज कितना हो गया?
one
One x plus eight by A C तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री वन हो गया तो it is like one by one x plus eight by A C अब इन दोनों एक्सप्रेशन से आप दो काम कर सकते हो, या तो आप x की वैल्यू को इक्वेट कर दो, और या फिर आप ध्यान से देखो AC और BD तो सेम है, ये BD और ये AC ये दोनों सेम है ना, बोलो ये दोनों इक्वल है ना, B से लेके D करो या A से लेके C करो, सेम है या नहीं है बताओ।
One. यस सर सेम है।
तो सेम है तो मैं काम करता हूं, इस BD को भी AC लिख दूं चलेगा, इस BD को भी AC लिख दूं तो चलेगा, बोलो।
Yes sir.
Yes sir.
अब अब ये दोनों इक्वेशंस में से आप चाहो तो AC AC को भी भगा सकते हो, पूरी एक्सप्रेशन x में कन्वर्ट हो जाएगी, या फिर आप चाहो तो x x को भगा सकते हो जिसमें पूरी एक्सप्रेशन AC में कन्वर्ट हो जाएगी।
Yes sir.
तो मुझे बताओ कौन सा ऑप्शन चूज करोगे, AC को भगा के x रखोगे या x को भगा के AC रखोगे? बोलो किसको एलिमिनेट करके किसको रखोगे, क्या सही होगा करना? AC को एलिमिनेट, x को रखोगे, x का अचार डालोगे।
Sir x को रखो।
सवाल क्या है, find the distance between two buildings. तो दो बिल्डिंग्स के बीच की दूरी AC नहीं है क्या बताओ, या x है? बोलो। आ, आपसे पूछा ये है, अगर आपसे ये पूछता बेटा कि इस मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की हाइट बताओ, तो इस मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की हाइट निकालने के लिए फिर आपको एक्स की जरूरत पड़ती, फिर आप उल्टा काम करते, फिर आप एसी को भगाते और एक्स रखते।
Yes sir, AC.
अभी समझ में आया ना? और मान लो दोनों चीजें पूछी हैं तो फिर कुछ भी भगा लो कुछ भी रख लो, फिर तो दोनों चीजें सॉल्व करनी है, एक्स भी सॉल्व करना है एसी भी सॉल्व करना है। अब इस क्वेश्चन में मुझे एक्स सॉल्व नहीं करना, मुझसे केवल डिस्टेंस पूछिए, तो मैं एक्स को एलिमिनेट करूंगा। एक्स को एलिमिनेट कैसे करेंगे, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालो, तो ये हो जाएगा x into root three equal to A C into one. So x की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे, रूट थ्री से A C into one A C हो जाएगा, और ए सी से रूट थ्री को कर दो डिवाइड। इसको मान लो इक्वेशन नंबर वन, इसमें एक्स की वैल्यू गिवन है, ठीक है, इक्वेशन नंबर वन। जिस चीज को भगाना है उसको एलएचएस में पहुंचाओ। देखो एक्स को भगाना है तो एक्स को एलएचएस में पहुंचाओ, और जिस जो चीज चाहिए उसको आरएचएस में रखो, ए सी को आरएचएस में रखो। यहाँ से भी क्रॉस मल्टीप्लाई कराओ, तो इसको तो रखो एलएचएस में क्योंकि एक्स को भगाना है आपको, तो एक्स प्लस एट को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स प्लस एट ही आएगा, और ए सी को भी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए सी आएगा, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाती है, ए सी माइनस एट, ठीक है। चलो ये हो जाएगी मेरी इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन वन एंड टू को ध्यान से देखो, अगर मैं इक्वेट कर दूं तो x से x equate हो रहा है तो आरएचएस से आरएचएस इक्वेट हो जाएगा, बोलो।
Yes sir.
तो कर दो, from equation one and two A C by root three की वैल्यू हो जाती है ए सी माइनस एट, तो पूरी इक्वेशन ए सी में चली गई, तो यहाँ से ए सी की वैल्यू सॉल्व हो जाएगी। कैसे, रूट थ्री को उधर मल्टीप्लाई करो, नेक्स्ट पेज पे आ जाओ चाहे से, क्या है A C by root three equal to A C minus eight, A C minus eight था, हम्म ठीक है। तो मल्टीप्लाई करो क्रॉस मल्टीप्लाई तो ए सी रूट थ्री से ए सी मल्टीप्लाई करेंगे रूट थ्री टाइम्स ए सी और रूट थ्री से एट मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एट रूट थ्री अब ए सी वाली टर्म को एक साथ लेके जाओ, यानी रूट थ्री ए सी को भी इधर ले आओ। एक काम करो, उल्टा करो। इस ए सी को तो इधर ले आओ और इस माइनस एट रूट थ्री को उधर ले जाओ, क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा ना फिर। तो माइनस एट रूट थ्री इधर आएगा तो प्लस एट रूट थ्री और ये ए सी इधर जाएगा तो root three A C minus single A C इसमें से भी ए सी ए सी कॉमन तो बचता है मेरे पास रूट थ्री माइनस वन। तो ए सी की वैल्यू निकालने के लिए इस रूट थ्री माइनस वन जो कि मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड करवा दो। रूट थ्री माइनस वन जैसे इधर डिवाइड कराएँगे तो ए सी की वैल्यू हो जाती है eight root three divided by root three minus one. Rationalise कराना पड़ेगा तो root three plus one conjugate है इसका, नीचे भी और रूट थ्री प्लस वन ऊपर भी। मल्टीप्लाई कराओ। एट रूट थ्री को रूट थ्री से कराएँगे, root three root three three, eight three जा twenty four plus eight root three को वन से कराएँगे तो एट रूट थ्री वन या एट रूट थ्री। नीचे डिनोमिनेटर में क्या आएगा? A minus B into A plus यानी A square minus B square तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री माइनस वन का square one, three minus one क्या होता है? टू। तो नीचे टू आ रहा है तो ऊपर से भी टू कॉमन ले लो, ताकि टू से टू कट जाए तो टू कॉमन लेंगे तो ट्वेंटी फोर में से टू कॉमन आया बारह, एट रूट थ्री में से टू कॉमन आया फोर रूट थ्री, और नीचे टू, ये टू से टू कट गया, answer is twelve plus four root three metre. Match करो आंसर।
रॉन्ग
रॉन्ग है? रॉन्ग क्या है? फोर को कॉमन ले ले।
सर फोर कॉमन ले लो इसमें से।
हाँ तो फिर रॉन्ग होता है क्या वो? इक्वल टू फोर को कॉमन ले लो तो क्या बचता है? फोर थ्री या twelve plus root three metre. ठीक है अभी? अब राइट हो गया रॉन्ग से।
yes sir yes
और अगर आपसे ये भी पूछा होता कि इस मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की वो भी बताओ हाइट भी बताओ, टोटल हाइट बताओ, तो फिर उसके लिए आपको एक्स को सॉल्व करना पड़ता। फिर आप यहाँ पे जो आपने काम किया ना, ए ए सी को आर एच एस में रखने का और एक्स को एल एच उल्टा कर दो फिर फिर आप ए सी को एल एच एस में रखो, एक्स वाली टर्म को आर एच।
सर पूछा इसने।
पूछा है? सवाल पढ़ने दो फिर मुझे, क्या पूछा है, कौन सा क्वेश्चन है?
यस सर।
अच्छा, find the height of the, अच्छा पूछा है find the height of the multi storey, find the height भी पूछा है ना, दो क्वेश्चन है, find the height of the multi storey building and distance between the two buildings.
sir answer यही है।
तो अगर दोनों चीजें पूछिए तो फिर तो दोनों ऑप्शंस में जो किसी से भी आप आगे बढ़ सकते थे, ये ऑप्शन से आगे बढ़े ये भी सही है, और अगर उल्टा आगे बढ़ते एसी को इधर रखते एक्स को इधर रखते तो वो भी सही होता। तो अब इसके आगे क्या होगा, ये तो आ गई आपकी distance between two buildings AC. अब आप इस एसी की वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन में या टू में कहीं पर भी जहाँ आपकी मर्जी है वहाँ पुटअप करो। तो इक्वेशन वन थोड़ी सरल लग रही है तो इक्वेशन वन में पुटअप करते हैं। इक्वेशन वन क्या है बताओ, AC एक्स इक्वल टू या फिर इक्वेशन नंबर टू सरल लग रही है उल्टा। इक्वेशन नंबर टू में पुटअप करो, चलो। तो इक्वेशन नंबर टू क्या है? X equal to A C minus eight तो ए सी की वैल्यू कल तक नहीं थी, लेकिन अभी निकाल ली ना आपने। क्या निकाली? ये वाली वैल्यू पुटअप कर दो twelve plus four root three तो twelve plus four root three ये तो ए सी की वैल्यू है, इसमें से एट घटाओ। तो बारह में से आठ गई तो चार तो four plus four root three x आ गया। अब आपसे टोटल हाइट पूछी है मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की तो वो टोटल हाइट क्या है? पीसी जिसको आपने ब्रेक किया PD plus DC PD plus DC PD आपका एक्स था डीसी आपका कितना था? आठ मीटर था। एक्स की वैल्यू भी निकाल लिया आपने एक्स की वैल्यू पुटअप कर दो ऊपर से। तो ये हो जाता है four plus four root three plus eight तो ये हो जाता है four plus eight twelve twelve plus four root three. Again इसमें से फोर कॉमन ले लो तो फोर प्लस रूट थ्री। तो सेम आंसर आ रहा है दोनों का। जो ये डिस्टेंस आ रही है, वही ये टोटल हाइट आ रही है। बताओ क्यों? क्योंकि ये फोर्टी फाइव डिग्री है। ये कितना है? 45 डिग्री। तो 45 डिग्री में अपोजिट साइड और एडजेसेंट साइड सेम होती है।
Forty five.
जब एंगल ऑफ़ एलिवेशन या डिप्रेशन 45 डिग्री का बने तो सामने वाली और एडजेसेंट सेम आती है।
Yes sir.
तो ये वाली साइड मेरी, ये वाली जो मैंने पहले निकाली डिस्टेंस बिटवीन टू बिल्डिंग्स, अगर ये ये आया तो ये भी वही सेम आना था और मैंने सॉल्व किया तो देखो सेम ही आया। ठीक है, समझ आ गया अभी? क्लियर है?
Yes.
चलो तो खत्म करते हैं, टाइम हो गया है। आ, फिर कल की क्लास में क्या करना है एक बार ग्रुप में डाल देना कि नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करना है क्या करना है। ठीक है, चलो thank you so much for listening to us, have a nice day, bye.
Okay sir. Bye sir.
Class ninth के बच्चे फिर से ना ज्वाइन करो, इस वाली आईडी पे नहीं, सेकेंड वाली आईडी पे ज्वाइन करना क्लास नाइन्थ, ठीक है।
Bye sir.